हाई कमर दर्थ के लिए fingers को cross करो chin के नीच रप हो elbow भार रहेंगी आपके shoulders और elbow नहीं उठेंगे पीछे से legs bend करना है और इनको क्या करना है left right left right पूरी कोशिस करनी है कि यह आपके जम्मिन पे touch होंगे sides में घुटने के उपर घुटना और पंजे के उपर पंजा इस तरीके से आप इसको चलाए ठीक है तो यह आपके middle order पे काम करेगा आपके back pen को ठीक करेगा और sides fat को भी reduce करेगा good luck नाक माथा लगाने की कोशिस चलिए चलिए तेजी से स्वांस लेते वे कमर उपर और छोड़ते वे नीचे breathe in up, breathe out, down कम से कम पचास बार इसक्रिया को करना है up and down, up and down बहुत बढ़िया हाथ पसलियों के पास स्वांस लेते वे सरकंधा उपर भुजंग आसन के लिए गर्दन पीछे की ओर स्वांस छोड़ते वे घुटना कमर उपर के लिए परवत आसन एडियां जमीन पर लगी हुई गर्दन जमीन की ओर स्वांस लेते वे भुजंग आसन स्वांस छोड़ते वे परवत आसन पाउं को सिधा रखेंगे एडियां जमीन पर स्वांस लेते वे भुजंग आसन गर्दन को पूरा उपर की ओर खीचें आसमान को देखने का प्रयास स्वांस छोड़ते वे परवत आसन पाउं सिधा रखने का प्रयास लुक एट यूर नेवल अपने नाभी मंडल को देखने का प्रयास करें स्वांस लेते वे भुजंग आसन स्वांस छोड़ते वे परवत आसन स्वांस लेते वे भुजंग आसन स्वांस छोड़ते वे परवत आसन भुजंग आसन शाबास एडी पंजा दोनों तरफ जमीन पर लगाने का को प्रयास घुटने के उपर घुटना पंजे के उपर पंजा कंदे और कौनिया नहीं उठेंगे उनको जमीन पर प्रेस करके रखो बहुत बढ़िया रपास वान जीचो जीचो बढ़िया टू ट्री फोर बहुत अच्छे सिक्स कंट्रोल के साम नचर सामने सेवान एच बहुत बढ़िया नाइड तेन अदे वाँ 11 12 18 14 15 उपर आते बेशांस छोड़नी है 17 18 19 20 सर कंदा दोनों हाथ दोनों पाउं घुटने स्वांस लेते वे उपर उठेंगे और स्वांस छोड़ते वे नीचे जाएंगे सब मेरी काउंटिंग पर करेंगे चलिए एक वापिस जाना है रुकना नहीं है दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस नाक से स्वांस लेने के वाज आनी चीए लेना और शोड़ना दोनों बस्रिका की क्रिया में अ अ अ अ अ अ अ अ